हर तबके वर्ग के लोग ये चीज़ को है कि चिराग पासवान जी ने जम्मू में Medical College खोलकर एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक काम किया। पूरे जम्मू जिले के वासी अपने लोकप्रिय जम्मू सांसद चिराग पासवान जी को दिल से धन्यवाद देती है।
नमस्कार, live cities देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ राजेश। लोक जनशक्ति पार्टी में पार्टी को लेकर कायाकल्प की भी प्रक्रिया चल रही है। जो विधानसभा का उपचुनाव हुआ उसके बाद तमाम इकाइयां, जिले तक की इकाइयां को भंग किया गया, ऐसी बात कही जा रही थी। उसके बाद से फिर से पार्टी को एक नया रूप देने की प्रक्रिया चल रही है। जमुई की बात करें तो जमुई में जो लोक जनशक्ति पार्टी का आधार बताया जाता था, पहले जो जनता या लोग बताते थे, उनका कहना था कि लोक जनशक्ति पार्टी तो यहाँ पर ज़रूर है, लेकिन कार्यकर्ता ज़्यादा भाजपा के इसमें जुड़े हुए हैं। लेकिन हाल के दिनों में स्थिति बदली, परिस्थिति बदली और उसके बाद सांसद चिराग पासवान ने लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं चिराग पासवान, उन्होंने साफ कहा था कि जो चुनाव हो रहा है तारापुर में, जो उपचुनाव हो रहा है, उसमें उनकी पार्टी अकेले चुनाव लड़ रही है, कहीं से कोई गठबंधन की बात नहीं है। अभी हम इस वक्त मौजूद हैं जमुई में और हमारे साथ मौजूद हैं लोक जन जनशक-, लोक जनशक्ति पार्टी के जिला स्तरीय कुछ पदा-, पदाधिकारी। हम बात करते हैं उसी संबंध में। कैसा चल रहा है सुभाष जी? आप तो लोजपा छोड़कर JDU में शामिल हो गए थे, फिर से ये कवायद चल रही है लोग लोजपा को संगठित करने की, क्या कारण रहा फिर से लोक लोजपा में आने का?
देखिए, और जैसा कि आप जानते हैं कि हम तो शुरू से लोक जनशक्ति पार्टी के एक मजबूत सिपाही थे और थोड़ा बहुत चलिए एक घर में लड़ाई होती है और फिर हम पुनः जोरदार तरीके से स्थापना दिवस के अवसर पे हम पुनः लो राष्ट्रीय अध्यक्ष के सामने हम लोजपा ज्वाइन किए और निश्चित रूप से जो उनका सपना है कि पूरे Bihar में पुनः एक बार लोक जनशक्ति पार्टी का सरकार बनेगा, निश्चित रूप से उसी रूप पे पूरे Bihar में वो घूम घूम कर संगठन मजबूत कर रहे हैं और उसी का है कि Bihar फर्स्ट बिहारी फर्स्ट जो उनका नारा है, निश्चित रूप से आने वाला कल उनका जो सपना है वो पूरा होगा।
चलिए, सुभाष जी थे, बता रहे थे क्यों उन्होंने ज्वाइन किया। संगठित हो रही है लोजपा, एक बार मजबूत जनाधार रह चुका है जमुई में लोजपा का। जीवन जी मौजूद हैं, जिलाध्यक्ष हैं लोजपा के। जीवन जी, Medical College को लेकर मारामारी चल रही है।
जी। हर तबके वर्ग के लोग ये चीज़ को है कि चिराग पासवान जी ने जम्मू में Medical College खोलकर एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक काम किया। इसलिए पुनः जम्मू जिला इकाई नहीं, नहीं पूरे जम्मू जिले के वासी अपने लोकप्रिय जम्मू सांसद चिराग पासवान जी को दिल से धन्यवाद देती है।
एक बात है, हाँ बोलिए।
हम इस पर एक बार सेहरा पे हम बोल देना चाहेंगे, कि जैसा कि यहाँ का मंत्री महोदय कह रहे हैं, वो हंड्रेड परसेंट गलत कह रहे हैं कि ये सेहरा किसको मिलना चाहिए। पूरा लोकसभा की जनता जानती है कि जब वो मंत्री नहीं थे, विधायक भी नहीं थे, तब यह स्वीकृति 2018 में Medical College का स्वीकृति मिल गई थी, वो भी तीन चार जिला में बनने की बात थी। और माननीय लोकप्रिय जम्मू के सांसद चिराग पासवान जी अथक प्रयास से जम्मू में स्वीकृति मिली। तो इसमें कहाँ रह गई भाई किसको सेहरा मिलना है। निश्चित रूप से हम लोग आज माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान जी को हम लोग आज आभार एवं धन्यवाद प्रकट करते हैं कि उनके अथक प्रयास से चौदह तारीख को शिलान्यास होने जा रहा है।
चौदह को शिलान्यास होने जा रहा है, जमुई के लिए बड़ी बात है, बड़ी खुशखबरी है। चिराग पासवान के सभा में या जो रोड शो होता है, भीड़ तो काफ़ी होती है, वोट में क्यों नहीं कन्वर्ट हो पाता है?
देखिए सर, निश्चित रूप से Bihar जो है धीरे धीरे करके पुनः चिराग पासवान जी पे आस्था व्यक्त कर रहा है और निश्चित रूप से आने वाला कल हम जैसा कि पहले भी बताए हैं कि आने वाला एक बार निश्चित रूप से लोग देख रहा है कि चिराग Bihar का भविष्य है, निश्चित रूप से उन पर विश्वास बढ़ता जा रहा है। और आप जैसा देख रहे हैं कि वोट का परसेंटेज जो रेशियो है वो बढ़ता, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास का बढ़ते जा रहा है वोट का प्रतिशत।
चिराग पासवान क्या अगला चुनाव, लोकसभा चुनाव जमुई से लड़ेंगे?
देखिए, निश्चित रूप से अभी वो सांसद हैं और हमेशा वो कहे हैं कि जमुई हमारी माँ है और निश्चित रूप से अभी तो फिलहाल वो हैं, यहाँ के सांसद हैं।
हाँ, निश्चित रूप से सांसद हैं, जमुई के सांसद हैं। तो सुना आपने, ये लोजपा के नेता थे, जिला अध्यक्ष थे, पूर्व जिला अध्यक्ष। कुल मिलाकर बात करें तो यहाँ पर चार जिला अध्यक्ष और पूर्व जिला अध्यक्ष मौजूद हैं। सबों ने इस बात को कहा कि लोजपा फिर से संगठित हो रही है और इसका रिजल्ट भी आगे के आने वाले समय में देखने को मिलेगा। Medical College को लेकर जो घमासान मचा है उस पर इन्होंने सफाई दी है। इन्होंने बताया है कि यह जो सांसद हैं जमुई के चिराग पासवान, उनके प्रयास से ही जमुई में आ रहा है और जो बाकी बातें हैं, चौदह को शिलान्यास होना है, जमुई के लिए अच्छी बात है, खुशखबरी है। और ये शिलान्यास के बाद आखिर देखते हैं फिर आगे और क्या-क्या बातें इसको लेकर होती है। देखते रहिए Live Cities. अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Facebook पर अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो पेज को जरूर लाइक कर दें और Twitter पर भी हमें फॉलो करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।